Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ, साइकोथेरेपिस्ट हूँ और Kelkar Tulankar psychiatry nursing home Ghodbunder Thane Mumbai Maharashtra में एज अ साइकेट्रिस्ट प्रैक्टिस कर रही हूँ। आज का मेरा टॉपिक है Electro-convulsive Therapy. ये एक प्रकार का ट्रीटमेंट है। ये वीडियो बनाने का उद्देश्य मेरा है कि लोगों के मन में जो Electro-convulsive Therapy यानी शॉक ट्रीटमेंट, जिसको हम विद्युत उपचार भी कहते हैं, इसके बारे में जो गलत फहमी है ये दूर हो। मानसिक बीमारियां कई तरह की होती है, लेकिन ऐसी कुछ बीमारियां होती है जिसमें Electro-convulsive Therapy यूज़ की जाती है, जैसे कि स्किज़ोफ्रेनिया है, सीवियर डिप्रेशन है, सुसाइडल पेशेंट्स होते हैं, आत्महत्या करने की कोशिश करते हैं, इनमें यूज़ होती है, मैनिया के पेशेंट्स में यूज़ होती है, मूड डिसऑर्डर्स के पेशेंट में यूज़ होती है। ऐसी काफ़ी इंडिकेशंस हैं जिसमें हम Electro-convulsive Therapy यूज़ करते हैं। अब काफ़ी पेशेंट के रिलेटिव्स मेरे पास आते हैं और बोलते हैं कि ये ट्रीटमेंट से क्या एक्चुअली फ़र्क गिरता है और इसमें इसको कैसे दिया जाता है। तो इसमें क्या होता है कि हमारे दिमाग में कुछ केमिकल्स होते हैं जिसको हम न्यूरोट्रांसमीटर्स कहते हैं। अब ये अगर ट्रीटमेंट की तो जो न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं उनका जो इम्बैलेंस हुआ है वो बैलेंस करने के लिए ये ट्रीटमेंट मदद करती है। इसमें हम क्या करते हैं कि पेशेंट को एक छोटी सी सुई इंजेक्शन देते हैं और उसमें मेडिसिन्स हम इंजेक्शन से देते हैं और उसकी वजह से वो पेशेंट को नींद आती है। नींद आने के बाद हम यहाँ इलेक्ट्रोड्स रखते हैं और 0.6 सेकेंड्स के लिए या 0.8 अकॉर्डिंग टू पेशेंट उसके हिसाब से हम वो माइल्ड करंट पास करते हैं, लेकिन वो सेकेंड से भी कम होता है और उससे कुछ ऐसा ज़ोरदार झटका वटका कुछ नहीं लगता है। और वो होने के बाद 10 मिनट में पेशेंट नॉर्मल आ जाता है, वो बेहोशी की हालत से बाहर आ जाता है, जिसको हम एनेस्थेसिया बोलते हैं, और वापस अपना लाइफ जीने लगता है। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन इससे रिलेटेड जो गलत फहमियाँ लोगों के मन में है, जैसे कि इससे एक बार बेहोश हो गई कि दो दो तीन तीन घंटे बेहोश रहते हैं, या वो इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाता है उसकी वजह से दो दो घंटे इलेक्ट्रिक शॉक देना पड़ता है, या फिर एक बार लिया तो वो हर बार लेना पड़ता है, या फिर मुंह में कपड़ा डाल के वो इलेक्ट्रिक शॉक दिया जाता है और बांध के दिया जाता है और इससे दिमाग काम नहीं करता है या फिर काम करना बंद कर देता है, सोच बंद हो जाती है। ऐसे अजीब अजीब प्रकार के लोगों से मैंने सुना है कि उसके बारे में गलत फहमियाँ लोगों के बीच में है शॉक ट्रीटमेंट को लेके।
तो इसलिए ये ऐसा कुछ भी नहीं होता है। उल्टा मैंने ऐसी काफ़ी केसेस देखी है जिनमें ये वरदान साबित हुआ है। ऐसी कुछ केसेस है जिसमें मेडिसिन्स इफ़ेक्ट उतना नहीं दे पाती है और इसलिए हम शॉक ट्रीटमेंट यानी Electro-convulsive Therapy के लिए रेकमेंड करते हैं, एडवाइस करते हैं और उसमें उनको मिरेकुलस रिजल्ट्स मिले हैं, जिससे कि जो कि मेडिसिन से भी नहीं मिले हैं। तो हमारा एक्सपीरियंस होता है, हमारा विश्वास होता है, हमारी एक गट फीलिंग होती है कि नहीं ये पेशेंट में इफ़ेक्ट अच्छा आएगा और इसके वजह से उसको फ़ायदा होगा। ज़्यादातर हम भी एज अ साइकेट्रिस्ट मैं बता रही हूँ कि सभी साइकेट्रिस्ट यही ट्राई करते हैं कि ट्रीटमेंट से फ़ायदा हो, लेकिन ऐसे कुछ पेशेंट्स होते हैं कि जिनको ज़रूरत पड़ती है तो इसलिए ये ट्रीटमेंट दी जाती है। इससे रिलेटेड गलत फहमियों की तरफ ना ध्यान देते हुए साइकेट्रिस्ट पे पूरा विश्वास रख के आप ट्रीटमेंट करें, इससे कोई नुकसान वैसा होता नहीं है और कोई भी साइकेट्रिस्ट नुकसान करना नहीं चाहेगा किसी भी पेशेंट का, कोई भी डॉक्टर कोई नुकसान नहीं करना चाहेगा। तो ये थी Electro-convulsive Therapy के बारे में थोड़ी जानकारी। इसके बारे में अगर आपको और जानकारी चाहिए हो या और कुछ आपको बात करनी हो तो आप हमारे Kelkar Tuyankar psychiatry nursing home के कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा नंबर है nine five zero three three zero nine six one nine. इन वीडियोस के द्वारा मेरा यही प्रयत्न है कि सभी लोगों को, सभी सोसाइटी के लोगों को सही जानकारी मानसिक बिमारियों के बारे में मिले। इसलिए आप शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सभी वीडियोस के द्वारा मानसिक बीमारियों की जानकारी पहुंचे। नमस्ते।